काफी समय पहले गवर्मेंट ने पैन लोट के साथ में अधार काड को लिंक करना mandatory कर दिया था अगर आप अपने पैन अधार को लिंक नहीं करते हैं, तो ऐसे में आपको पैन काड से जुड़ी हुई काफी सारी दिक्कते हो सकती है PAN card के साथ में अधार card को link करने की जो service थी वो पहले government ने बिल्कुल free कर रखी थी आपको कोई भी payment नहीं करनी होती थी income tax के e-filing portal पे जा करके आप खुझ से ही PAN अधार को link कर सकते थे बिना कोई payment किये लेकिन बाद में government ने इसमें 500 रुपे की penalty लगा दी काफी समय तक ये penalty चलती रही और बाद में इस penalty को बढ़ा करके 500 से 1000 रुपे कर दिया गया आज की date में अगर आप अपने pen card के साथ में अधार card को link करते हैं तो ऐसे में आपको 1000 रुपे की पहले payment करनी होगी तब ही आप आगे का process complete कर पाएंगे अपने pen अधार को link कर पाएंगे अब काफी लोग ऐसे हैं जो कि pen अधार link करने के लिए वहाँ पे apply करते हैं income tax के portal पे वहाँ पे 1000 रुपे की payment भी वो कर देते हैं और जब बाद में अपना status पो check करते हैं तो वहाँ पे उनको name mismatch या फिर date of birth mismatch इस तरह के का message show करता है तो ऐसे में उनको या तो अपने अधार काड में correction कराना होता है या फिर pen card में correction करवाना होता है ताकि उनके pen card की detail और अधार काड की detail दोनों same हो जाए और उसके बाद वह फिर से apply करते हैं और apply करने के बाद में उनका जो पैनाधार है वो link हो जाता है काफी लोगों के मन में यहाँ पे एक question रहता है कि हमें date of birth mismatch और name mismatch की problem आ रही है तो ऐसे में हमने correction भी करवा लिया है correction करने के बाद में क्या हमें 1000 रुपे की जो payment करनी होती है वो फिर से करनी पड़ेगी क्योंकि हम 1000 रुपे की payment तो पहले ही कर चुके है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही doubt क्लियर करने वाला हूँ कि अगर आपको पैनाधार link करते समय date of birth mismatch या फिर name mismatch की problem आ रही है आपने correction भी करा लिया है तो correction करने के बाद में जब आप दुबारा से apply करेंगे तो क्या आपको 1000 रुपे की payment करनी है या फिर नहीं तो ये वीडियो सभी के लिए बहुती ज़्यादा important होने वाली है जो कि अपने पैनाधार को link करना चाते है और उनको date of birth mismatch या फिर name mismatch की problem आ रही है तो वीडियो को बिल्कुल last तक watch करते रहेगा बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चनल को subscribe करें और notification bell icon को और और पे दबा कर जरूर set कर लें ताकि आने वाली सभी वीडियो के notification सबसे पहले आप तक पहुँच पाएं तो चलिए शुरू करते हैं तो जब भी आप अपने pen card के साथ में अधार card को link करें तो पहले आपको 1000 रुपे की payment करनी होगी payment करने के बाद में आपको 48-42 गंटे का wait करना है उसके बाद में आपको दुबारा से portal पे जा करके वहाँ पे pen अधार link के लिए apply कर देना है लेकिन काफी लोग वहाँ पे अपना status चेक करते हैं तो उनको date of birth mismatch और name mismatch की problem आती है उसके बाद में वो अपने pen अधार में correction भी करवा लेते हैं correction कराने के बाद ही लोगों के मन में doubt रहता है कि अब हमें किस process को follow करना है तो देखिए अगर आपको date of birth mismatch की problem आ रही है या फिर name mismatch की problem आ रही है और आपने अपना correction भी complete करवा लिया है तो फिर आपको जो 1000 रुपे की payment करनी होती है वो फिर से करने की बिल्कुल भी जरूवत नहीं होती है आपको 1000 रुपे की payment नहीं करनी है क्योंकि already आप उसी pen number और अधार number पे 1000 रुपे का चलान create कर चुके है तो आपको दुबारा से उस चलान को create करने की जरूवत नहीं पड़ती है जो payment आप पहले ही कर चुके है उसी के दौरा आप अपने pen अधार को वापस से link कर सकते है इसके लिए आपको करना क्या है कि जब आप एक बार correction कर वा लेंगे उसके बाद में जो pen अधार linking का process होता है जो detail आपको fill करनी होती है वो आप income tax के portal पे जाएंगे तो वहाँ पे आपसे आपका pen card number अधार card number वो ही सम्मांगा जाएगा और जब वो आप fill करके final submit कर देंगे तो उसके बाद में जब कुछ दिन के बाद में आप आप लिए status चेक करेंगे तो वहाँ पे आपकी जो date of birth mismatch है और name mismatch है ये दोनों ही problem वहाँ पे solve हो जाती है और आपका जो 1000 रुपे का चलान पहले हो रखा था उसी के थुरू आपका process जो है complete हो जाता है आपको फिर से कोई भी payment करने की जुरूरत नहीं है तो जिन लोगों के मन में doubt है कि correction कराने के बाद में क्या उनको 1000 रुपे की payment करनी है या फिर नहीं तो आपको बिलकुल भी परिशान होने की जुरूरत नहीं है आपको 1000 रुपे की payment कहीं पर भी फिर से करने की जुरूरत नहीं है अगर आप एक बार payment कर चुके हैं आपको date of birth mismatch, name mismatch की दिक्कत आ रही है आपने correction भी करा लिया है तो आपको फिर से वो payment नहीं करनी है पैन कार्ड, अधार कार्ड को लिंक करते से में date of birth mismatch या फिर name mismatch की प्रवलों को किस तरीकी से solve किया जाता है इस समद में चनल पे काफी सारी वीडियोज अवेलिबल है उपर आई बटन में सभी वीडियोज का मैं लिंक आपको दे दूगा या फिर description box में लिंक दे दूगा वहाँ पे जाके उन सभी वीडियोज को आप watch कर सकते हैं तो इस वीडियो में आपने देखा कि पैन धाल लिंक करते समय जितने भी लोगों को date of birth mismatch या फिर name mismatch की problem आ रही है उन्होंने अपना correction भी complete करा लिया है तो आगे उनको 1000 रिपय की payment करनी है या फिर नहीं उमीद है आज की ये वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like कीजेगा अपने friends और family के साथ में भी share कीजे वीडियो से लेटर कोई भी doubt है तो comment box में जरूर लिखेगा तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही मैं आप से मिलूँगा एक और नहीं वीडियो में तब तक के लिए जय है